बैक्टीरियाज का एक सबसे इम्पॉर्टेंट यूज़ बायोगैस प्रोडक्शन में भी है। और जैसा हम अभी तक इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन, एंजाइम्स का फॉर्मेशन, बायोमोलिक्यूल्स का फॉर्मेशन, ये सब कुछ देखते हुए आए हैं, ऑर्गेनिक एसिड्स का प्रोडक्शन, अब हम जो नया टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो बायोगैस का प्रोडक्शन है। बायोगैस एक बहुत इंपॉर्टेंट और एक क्लीन फ्यूल है, राइट, जिसे हम कुकिंग के लिए हमारी किचन में यूज़ कर सकते हैं। और ये बायोगैस, सबसे अच्छी बात यह है कि जब हम सीवेज ट्रीटमेंट कर रहे हैं, सीवेज वाटर को प्योरीफाई कर रहे हैं, तब हम इस बायोगैस को as a by product obtain करते हैं। तो ये हमारे लिए एक बड़ी एडवांटेजियस बात हो गई ना। कैसे? क्योंकि हम बनाना कुछ और चाह रहे थे, कर कुछ और रहे थे, और उसके साथ साथ वो तो हुआ ही, और उसके साथ साथ हमें एक नया प्रोडक्ट भी मिलने लगा विच इज़ बायोगैस, राइट। तो बायोगैस क्या है बच्चों? Biogas is basically a combination of three gases, specifically methane, hydrogen and carbon dioxide. You can call it as hydrogen sulfide also. Hydrogen sulfide, methane and, uh, जो कार्बन डाइऑक्साइड है, इन तीन गैसेस के कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं मीथेन गैस, और otherwise you can also call it as marsh gas. इसका दूसरा नाम मीथेन गैस या मीथेन का प्रोडक्शन या मार्श गैस, बायोगैस बोल सकते हैं हम इसे, राइट। सो बायोगैस और मार्श गैस आप इसे बोल सकते हैं। तो ये जो प्रोडक्शन है, प्रीडोमिनेंटली अगर मैं बात करूं तो जो हमारी बायोगैस है उसमें मीथेन का नंबर, मीथेन का कॉन्सेंट्रेशन सबसे ज़्यादा होता है। Then we have hydrogen, then we have carbon dioxide. तो ये तीनों गैसेस का कॉम्बिनेशन मिलता है। मिथेनोजेंस नाम के कुछ अनएरोबिक बैक्टीरियाज होते हैं, right. These methanogens are anaerobic bacteria. ये अनएरोबिक बैक्टीरिया हैं क्यों? क्योंकि ये ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ग्रो नहीं करना चाहते, करते ही नहीं हैं, और इन्हें कार्बन डाइऑक्साइड का क्वांटिटी कंपैरेटिवली ज़्यादा चाहिए, राइट। तो मिथेनोजेंस बेटा आपको इसके अलावा मार्शी एरियाज में भी मिलने वाले हैं, राइट। इसके अलावा आपको पैडी फील्ड्स के बॉटम पे भी मिलने वाले हैं। पैडी फील्ड्स मतलब जो चावल के खेत होते हैं, वहाँ पे चावलों को पानी में डुबाकर तैयार किया जाता है, ग्रो किया जाता है। जब आपने उन्हें पानी में कंटिन्यूसली डुबाया हुआ है तो वहाँ पे बहुत सारा, अम, कहना चाहिए ऑर्गेनिक मैटर प्रिपेयर हो रहा है, राइट। क्योंकि पैडी फील्ड्स में साइनोबैक्टीरिया सबसे ज़्यादा होते हैं। Cyanobacteria which is also called as blue green algae, ये जब मरेगा, जब डिकम्पोज होगा तो यहाँ पे इसे डिकम्पोज करने के लिए अनएरोब्स भी आएंगे, राइट। तो वो जो अनएरोबिक बैक्टीरियाज हैं उनका नंबर सबसे ज़्यादा आपको पैडी फील्ड्स के बॉटम पे मिलेगा। प्लस यहाँ पे ये जो मिथेनोजेंस हैं हमारे, वो भी अनएरोबिक बैक्टीरिया होने से इन सभी जगहों पे आपको मिथेनोजेंस भी मिलेंगे। तो स्पेसिफिकली मैं बात करूँ सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में जब हमने प्रोसेस कर लिया है, मिथेनोजेंस एक्टिवेट हो जाएंगे और ये मिथेनोजेंस मीथेन गैस का प्रोडक्शन करेंगे, राइट। कैसे करेंगे हम देख लेंगे। कॉमन मिथेनोजन जो हमारे पास अवेलेबल है और जो हमारी एनसीईआरटी कहती है बेटा, जो हमें NEET के लिए याद रखना है, that is Methanobacterium which is the common methanogen. Usually आपको सभी जगहों पर ये मिथेनोजन मिल जाएगा, कॉमनली फाउंड मिथेनोजन है। ये कुछ बैक्टीरियाज ऐसे भी हैं जो र्यूमन ऑफ कैटल्स में मिलते हैं। आपको पता है कैटल जो हैं उनका स्टमक फाइव चेम्बर्ड होता है, राइट right? हमारा हार्ट चेम्बर्ड होता है लेकिन उनका स्टमक जो है वो फोर चेम्बर्ड होता है। I am so sorry, rumen, reticulum, omasum and abomasum, इस तरीके से चार चेम्बर्स उनके स्टमक में ही होते हैं। तो जो र्यूमन पोर्शन है ना बेटा, उस र्यूमन पोर्शन में मिथेनोजेंस मिलते हैं और ये मिथेनोजेंस सेलुलोज डाइजेशन के टाइम पे जो गैसेस का प्रोडक्शन है वो करते हैं, राइट। इसीलिए तो ये मिथेनोजेंस काउ डंग में आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगे और काउ डंग एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल हो जाता है बच्चों बायोगैस प्रोडक्शन के लिए, इजंट it? Reason, आपको अलग से बैक्टीरिया डालना नहीं पड़ेगा। ऑलरेडी काउ डंग जो प्रिपेयर हुआ है वो काउस के या कैटल्स के इंटेस्टाइन से क्रॉस होके प्रिपेयर हुआ है और उसमें मिथेनोजन डेफिनेटली होंगे, तो आपको अलग से मिथेनोजन भी नहीं डालना है, रॉ मटेरियल में खुद में ही मिथेनोजेंस प्रेजेंट है, right. So this bacteria is present in rumen of cattle. तो जो एक्सक्रीटा होगा विच इज काउ डंग, उसके अंदर भी ये प्रेजेंट होंगे और इसीलिए इन इसे इस गैस को, क्योंकि रॉ मटेरियल और इनोक्यूलम दोनों ही काउ के डंग में प्रेजेंट है, we call we we call this as gobar gas, right. Methano methane gas और बायोगैस या मार्श गैस या फिर गोबर गैस, ये कॉमन नाम है। हम कमर्शियली मार्श गैस के फॉर्म में इसे यूज़ करते हैं, I mean name को यूज़ करते हैं। ये एक ओवरऑल डाइजेस्टर है आपके सामने, जिस डाइजेस्टर की मदद से हम बायोगैस का प्रोडक्शन करते हैं। तो पहले तो इसकी लेबलिंग समझेंगे हम बेटा, उसके बाद इसका फंक्शन, ये काम कैसे करता है वो देखेंगे। तो देखिए ज़रा, एक होता है इनलेट जो सबसे इनिशियल लेवल पे आपको मिलेगा, जहाँ से रॉ मटेरियल की फीडिंग करनी है आपको। आपने पूरा रॉ मटेरियल मतलब सेमी सॉलिड फॉर्म में काउ डंग को इस इनलेट से डाल दिया। ये हमारा टैंक है, पूरा स्लरी टैंक बोल सकते हैं आप इसे। इस टैंक में वो पूरा सेमी सॉलिड मटेरियल जो है वो आके गैदर हो गया। इसके ऊपर एक लिड होता है, राइट, इसके ऊपर एक लिड होता है। ये लिड गैसेस के प्रोडक्शन के साथ थोड़ा-थोड़ा ऊपर नीचे मूव करता रहता है।
भाई गैसेस हैं, गैसेस जब भी बनेंगी एस्केप होंगी, निकल कर बाहर जाने की कोशिश करेंगी। तो ये गैसेस जब एस्केप होती हैं तो ये ऊपर की लिड को पुश करती हैं और पुश करती हैं तो वो लिड जो है ऊपर नीचे अप एंड डाउन होता रहता है, स्लाइटली होता है, नॉट टू मच, लेकिन आप ऑब्जर्व कर सकें इतना तो होता है। तो यहाँ पे जिस समय पे ये स्लरी प्रेजेंट है या स्लरी पड़ी हुई है उस समय पे यहाँ पे मिथेनोजेंस इसको डाइजेस्ट कर रहे हैं और यहीं पे गैस का प्रोडक्शन करा किया जा रहा है। ये गैस लाइट इन वेट होने के कारण स्लरी से ऊपर निकलेगी और इस पाइप के थ्रू हम इसे बाहर निकाल लेंगे, इसे कंटिन्यूसली गैदर करते जाएंगे। हम ऐसा कभी नहीं करते बेटा कि पूरा का पूरा डाइजेशन अकेला इकट्ठा वन स्लॉट हो जाए और जो गैसेस बने हम उन्हें बाद में इकट्ठा यूज़ कर लें, ऐसा नहीं होता। गैसेस लाइट इन वेट होने के कारण ऊपर हमेशा एस्केप होंगी और इसलिए आपको हमेशा इसे कलेक्ट करना है, तो हम इसे कंटिन्यूसली कलेक्ट करेंगे। तो ये जो बायोगैस पाइप है, ये बायोगैस पाइप हम किसी भी पाइपलाइन से कनेक्ट कर देंगे या फिर आप चाहें तो इसे स्टोर स्टोर भी कर सकते हैं इस गैस को, बट अदरवाइज हम इसे कंटिन्यूसली सप्लाई पे लगा देते हैं ताकि यहाँ से निकलने वाली गैस जो है वो हाउस होल्ड या जहाँ पे भी इस गैस की यूटिलिटी या ज़रूरत है वहाँ पे सीधी पहुँच जाए, राइट। फिर बात आती है इस डाइजेस्टेट की या जिसे हम एक्सपेंशन चैम्बर बोलते हैं। जो स्लरी है उस स्लरी को हम आगे चल के जितना भी लेफ्ट ओवर है पूरा का पूरा मीथेन गैस प्रोड्यूस करने के बाद जो स्लरी हमारे पास बचेगा उस स्लरी को हम अगेन यूज़ कर सकते हैं in the preparation of compost, right. तो जो ऑर्गेनिक कहना चाहिए जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है which is actually the manure, उस मेन्योर या उस कंपोस्ट को हम फील्ड्स में यूज़ करते हैं in order to nourish our plants. तो देखिए यहाँ पे हम इस पूरी प्रोसेस का फ्लो चार्ट एक बार देख लेते हैं। वेस्ट का कलेक्शन किया, उसके बाद उसे थोड़ा सा ट्रीट किया जाता है, हम उसे सेमी सॉलिड बनाने की कोशिश करते हैं मोस्टली। उसमें से अगर कुछ जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं, मे बी किसी तरीके के स्क्रैप्स हों, पेपर हों, पॉलीथिन्स हों, ऐसी कोई चीज़ें हों, तो हम उन सभी चीज़ों को रिमूव कर देंगे। उसके बाद इसे टैंक में मिक्स करेंगे और वेस्ट को फिर हम अनएरोबिक टैंक्स में भी डालेंगे। क्यों डालेंगे अनएरोबिक टैंक्स में? रीज़न मिथेनोजेंस। हमारे मिथेनोजेंस हम बात कर चुके हैं, they are exclusively anaerobic bacteria, और क्योंकि वो अनएरोबिक बैक्टीरिया हैं इसलिए मुझे उन्हें कहाँ डालना पड़ेगा? अनएरोबिक चेम्बर में। तो अब जब अनएरोबिक डाइजेशन होगा, जो हमने डाइजेस्टर में देखा था जहाँ पे स्लरी डाली थी, वहाँ से बायोगैस का प्रोडक्शन कंटिन्यूसली होगा और we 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 will be utilising that biogas continuously, right. और जो स्लज बचेगा पीछे से उस स्लज को भी हम यूटिलाइज करेंगे। कैसे यूटिलाइज करने वाले हैं उस स्लज को? कंपोस्ट के लिए भी ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट इट कि अब जो स्लज यहाँ पे बचेगा वो भी हमारे लिए वेस्ट नहीं है, उसे हम यूज़ करने वाले हैं in the preparation of compost for the plants, right. अब आइए ज़रा जो बायोगैस का आउटलेट है उस आउटलेट को हम कनेक्ट कर देते हैं विद सम सप्लाई सोर्स, और ये सप्लाई सोर्स घरों घरों में बायोगैस को, अ, अवेलेबल करवाता है। कैटल डंग ही क्यों यूज़ किया? I gave you the reason. Cattle dung जो है it, it is, um, it have a lot of methanogens in it, and since it have lot of methanogens you need not to inoculate methanogens more. Although we do that, हम फिर भी मेथानोजेंस को एक्स्ट्रा ऐड करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। सो स्पेंट स्लरी को हम, अ, बाद में रिमूव करते जाएँगे। ये बायोगैस को लाइटनिंग के लिए यूज़ किया जाता है या घरों में कुकिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, हम कुकिंग स्टोव्स में यूज़ कर सकते हैं। जो टेक्नोलॉजी बायोगैस के प्रोडक्शन के लिए हमने सबसे पहले यूज़ की है वो technology, uh, I A R I, Indian Agricultural Research Institute. This institute, remember the name और एब्रीविएटेड फॉर्म भी याद रखना। और इसके अलावा Khadi and Village Industries Commission K V I C, ये कई बार शॉर्ट फॉर्म्स या एब्रीविएटेड फॉर्म्स के, अ, आई मीन एब्रीविएटेड फॉर्म के ही फॉर्म में क्वेश्चन फ्रेम हो जाता है। So please do remember, biogas का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन या बायोगैस के ऊपर डीलिंग करने वाले आई आई आर आई हैं और उसके अलावा K V I C, I A R I and K V I C, these are the two major institutes. So this is the diagram which is given in our N C R T. इसी को हमने दूसरे तरीके से समझा था। ये रॉ मटेरियल की एंट्री हो गई, इनलेट हो गया, यहाँ से जो डाइजेस्टर चेम्बर है उसमें हमने पूरे वेस्ट को पहुँचा दिया। यहाँ पे लिड है, जो लिड ऊपर नीचे होता रहेगा कॉन्टिन्यूसली, जितना जितना गैस प्रोड्यूस होगा उतना उतना लिड जो है वो अप एंड डाउन शिफ्ट हो जाएगा। Methane, carbon dioxide and hydrogen sulphide, ये तीन गैसेस यहाँ पे बनती हैं और ये तीनों गैसेस को हम बायोगैस की कैटेगरी में डालते हैं। यहाँ से आप बायोगैस को विड्रॉ कर लें, यूज़ कर लें, डायरेक्टली यूटिलाइज कर लें, और जो बचा हुआ है उसे स्लज टैंक में भेजा जाता है। स्लज टैंक आगे चल के कंपोस्ट बनाने में मदद करेगा, right. So this is how we prepare biogas. Let us look the question, which of the following is put into anaerobic sludge digester for further sewage treatment? So primary sludge, floating debris, effluents of primary treatment and activated sludge. पहले, पहले मैं मीनिंग बता देती हूँ आपको। प्राइमरी स्लज जो है, जो सबसे पहली बार आपने माइक्रोब्स की एक्शन के पहले लिया हुआ है, दैट इज प्राइमरी स्लज, जिसके ऊपर डाइजेशन अभी शुरू हो गया है। Floating debris you know about it. जैसे हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में सबसे पहला स्टेप क्या करते हैं बच्चों, फिजिकल ट्रीटमेंट। फिजिकल ट्रीटमेंट में जितने भी फ्लोटिंग डेब्रीज हैं उन सबको गैदर करके थ्रो कर देते हैं and remaining will be organic. उस ऑर्गेनिक को हम डाइजेस्टिव चेम्बर्स में डालते हैं।
Effluents of primary treatment. Effluents का मतलब क्या होता है? जो ऊपर का लिक्विड पोर्शन बचता है, नीचे सॉलिड है और ऊपर का लिक्विड पोर्शन, उसे हम बोलते हैं effluent. And lastly it would be activated sludge. Activated sludge मतलब which is full of microbe, that is what is referred as activated sludge. Flocs है ना, फ्लॉक्स आप यू रिमेंबर दैट, बैक्टीरिया और फंगस, फंगल हाइफी का जो कॉम्बिनेशन बनता है उसे हम बोलते हैं floc. So the answer to this question is D, that is activated sludge, जिसके अंदर हमारे माइक्रोब्स प्रेजेंट रहेंगे, राइट। सो ये एक्टिवेटेड स्लज हमें मिला कहाँ से है? हमें सीवेज ट्रीटमेंट से मिला है। और अब हम उसे कहाँ यूज़ करने वाले हैं? सीवेज ट्रीटमेंट में, फर्दर प्रोसेस में, नेक्स्ट साइकिल में, प्लस कंपोस्ट फॉर्मेशन में। So this is how we are going to use it multiply, right. हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को बायो कंट्रोल एजेंट्स के फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब अगर एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आप किसी दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म की या किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को स्टॉप करने के लिए यूज़ करें तो हम इसे बायो कंट्रोल एजेंट के फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं, राइट right? बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जिन्हें हम किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को स्टॉप करने के लिए यूज़ करें। हम देखते हैं कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं। सबसे पहले मेरे पास जब बायो कंट्रोल, बायो कंट्रोल ये टर्म समझ लीजिए। बायो कंट्रोल का मतलब होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म की मदद से कंट्रोल करना, राइट। तो उसे हम बोलते हैं बायो कंट्रोल। अब यहाँ पर जैसे आप कोई, अ, फार्मिंग प्रैक्टिसेस करते हैं तो you go for controlling the insects and pest by the application of insecticides, pesticides and so on, isn't it. लेकिन अगर आप प्योरली ऑर्गेनिक फार्मिंग करना चाहते हैं, जहां आप किसी भी तरीके का केमिकल यूज़ नहीं करना चाहते, तब हम क्या यूज़ करेंगे? हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स को यूज़ करेंगे। ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स जिनको आप यूज़ कर रहे हैं या करने वाले हैं, ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स दूसरे ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ को आउट ऑफ कंपटीशन कंट्रोल करते हैं, राइट right? पूरे इकोसिस्टम में एक सबसे बड़ा बैलेंस एक ऑर्गेनिज्म का दूसरे ऑर्गेनिज्म को कंट्रोल करने पर ही है। तो जब कोई भी ऑर्गेनिज्म आप रिलीज करेंगे तो वो कॉम्पीट, कॉम्पीट करेगा, और वो जब कॉम्पीट करेगा तो वो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को रिटार्ड करेगा, स्टॉप करेगा। इसीलिए हम क्या करते हैं, इन माइक्रोब्स को यूज करते हैं for controlling other insects, other organisms, so that it would be a completely biological process and there would be less harm to the environment. हम इसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं, मतलब जहां आपने अपना पर्पस भी पूरा कर दिया और नेचर को कोई हार्म भी नहीं पहुंचाया। So we call it as sustainable development. <coughs> Sorry.
Let us talk how these, uh, biocontrol agents they work. They are going to release certain toxic chemicals. कुछ irritants हो सकते हैं जो predator को irritate करें, जो परेशान करें, और इस तरीके से ये उनकी growth को, uh, stop करते हैं या उनके लिए environment जो है unfavorable बनाते हैं। The very first example is ladybird. Okay, ladybird is not a bird, is not a lady, it is a beetle basically. ये दोनों का कॉम्बिनेशन लेडी बर्ड बोला गया है, जिस पे स्ट्राइप्स होते हैं, रेड कलर का मोस्टली विंग होता है और उस पे वाइट, ब्लैक कलर के डॉट्स होते हैं। I am so sorry, red wing and white black dots, black dots होते हैं। तो ये जो हमारा लेडी बर्ड है, ये बेसिकली ड्रैगन फ्लाइज, अ, को, ladybird beetle and dragon flies are actually use for the control of aphids, right. Aphids सबसे बड़े पेस्ट हैं, ये बहुत फ्रीक्वेंटली अटैक करते हैं क्रॉप्स के ऊपर। तो अगर आप लेडी बर्ड बीटल यूज़ कर ले, इट्स अ बीटल है ना, with, uh, red wings, it's a beetle. ये बीटल जब आप यूज़ करेंगे तो it is going to attack over aphids, और एफाइड्स बहुत बड़े पेस्ट हैं। तो जैसे ही आपने एफाइड्स को कंट्रोल कर लिया बिना कोई केमिकल स्प्रे किए, तो आपकी, uh, फार्मिंग प्रैक्टिस कैसी हो गई, ऑर्गेनिक फार्मिंग, राइट। इसी तरह मॉस्किटोज़ को कंट्रोल करने के लिए एक दूसरा, अ, इंसेक्ट यूज़ होता है which is dragon flies. These flies they control the growth of mosquitoes. तो एफाइड्स को कंट्रोल करने के लिए बीटल होगा और मॉस्किटोज़ को कंट्रोल करने के लिए ड्रैगन फ्लाइज होंगी। ये ड्रैगन फ्लाइज उस तरीके से उस पर्टिकुलर पैथोजन को या, अ, जो पेस्ट है उसको वहाँ से इरेडिकेट करेंगी। So it's a bio control method. See this is how it looks like. ये रहा हमारा बीटल और ये रहा हमारा ड्रैगन फ्लाई। ड्रैगन फ्लाई तो बहुत कॉमन है, आपने देखा होगा, लंबे लंबे से, अ, बॉडी स्ट्रक्चर्ड और विंग्स होते हैं। मोस्टली सीजन ट्रांजिशन के टाइम पे डेवलप होते हैं ये बहुत ज़्यादा, और इवनिंग के टाइम पे घरों में लाइट्स से अट्रैक्ट होकर एंटर करने की कोशिश करते हैं। So those are dragon fly. Not necessary light से ही अट्रैक्ट हो, you would see them, uh, roaming here and there near your houses और maybe in your gardens, right. The next and very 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 important from the competitive examination point of view is BT, Bacillus thuringiensis. BT basically एक बैक्टीरिया है, Bacillus thuringiensis नाम, thuringiensis नाम का bacteria, which is a rod shaped bacteria. Bacilli rod shaped होता है बच्चों, तो Bacillus thuringiensis एक बैक्टीरिया है which is a rod shaped bacteria. ये बैक्टीरिया अगर आप कहीं पर भी इस बैक्टीरिया को देखें तो it is going to release a toxin, right. ये एक टॉक्सिन बनाता है और वो टॉक्सिन इसके खुद के बॉडी में प्रेजेंट होता है, लेकिन वो टॉक्सिन इसे अफेक्ट नहीं करता। I will show you the entire process. Let me explain, uh, what it is actually first.
It produces a toxin which is actually available in the form of prototoxin. Prototoxin का मतलब हो गया एक इनएक्टिव टॉक्सिन है ये, और ये प्रोटोटॉक्सिन जब भी कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म या पेस्ट एनगल्फ करेगा, इंजेस्ट करेगा, निगलेगा, तो जब ये इंजेस्ट कर लेगा, उसे खा लेगा, <coughs> सॉरी, तो इसे इंजेस्ट करने के बाद क्या होगा, इंटेस्टाइन में जाने वाला है, ये मिडगट में जाने वाला है। तो मिडगट में एंटर होके this is going to get activated, right. Midgut में जो पीएच होता है वो pH is suitable for making this inactive protein active. ये अभी तक तो क्योंकि बाहर था इसलिए इनएक्टिव था, और जैसे ही इसे खा लिया गया, इसे निगल लिया गया, स्टमक के अंदर पहुँचा, इंटेस्टाइन के अंदर पहुँचा और वहाँ पे इसे एक सूटेबल पीएच मिला, जिस पीएच में ये एक्टिव हो गया। ये एक्टिव हो गया और उसके बाद अब ये क्या करने वाला है, ये जो एपिथेलियल लाइनिंग है, राइट, इंसेक्ट की मिडगट में जो एपिथेलियल लाइनिंग है उसके अंदर पोर्स क्रिएट कर देगा। और जैसे ही पोर्स क्रिएट करेगा, ये एपिथेलियल लाइनिंग में इसने पोर्स क्रिएट कर दिए, पोर्स क्रिएट करने के कारण क्या होगा, वाटर एंटर करेगा, राइट, वाटर फ्रीली एंट्री करेगा और वाटर के एंटर होने के साथ ये, उम, स्वेल हो जाएगा and it may burst even. So this is going to create a lot of trouble to the insect, insect is going to die, right. तो बीटी कॉटन, बीटी ब्रिंजल, ऐसे बहुत सारी वैरायटीज हमने प्रोड्यूस की हैं, प्रिपेयर की हैं by using this particular bacteria. BT brinjal, uh, BT brinjal जो है वो पहले, अ, अवेलेबल था, लेकिन बीटी ब्रिंजल अब फिलहाल बैन हो चुका है। और ये बीटी ब्रिंजल इसलिए बैन हुआ है because it is cancerous. Let us see how it acts. Suppose ये एक प्लांट है, ये जो बीटी है, अ, बेसिलस थुरिंजिएंसिस नाम का बैक्टीरिया, इसके स्पोर्स अवेलेबल होते हैं मार्केट में। पहले ये सैशे फॉर्म में अवेलेबल होते थे, तो वो सैशे में स्पोर्स प्रेजेंट हैं, आप जाके उसे अपनी क्रॉप पे रिलीज कर दीजिए, राइट। उसके ऊपर जब भी कोई इंसेक्ट अटैक करने आएगा तो वो इंसेक्ट उसे कंज्यूम करेगा, उस स्पोर को भी खा लेगा साथ में। जैसे ही स्पोर उसके मिडगट में पहुँचा, the process will begin. See, ये प्लांट है, इसके ऊपर स्पोर्स पड़े हुए हैं। स्पोर्स को इंसेक्ट लार्वा ने इंजेस्ट किया, निगल लिया। क्रिस्टल्स एंड स्पोर्स के फॉर्म में ये प्रेजेंट होता है। क्रिस्टल इसलिए क्योंकि ये प्रोटीन जो है, it's a, we, we call it as a crystal protein, cry protein, sorry cry gene से ये प्रोटीन बनता है। सो, ये स्पोर्स इसने इंजेस्ट कर लिए। स्पोर्स जब अंदर पहुंचेंगे तो they will start producing a toxin, क्योंकि जो गट है उस गट का पीएच बहुत सूटेबल है। तो देखिए अब वो उसने जो टॉक्सिन बनाया है वो टॉक्सिन क्या करेगा, एपिथेलियल लाइनिंग पे बाइंड करके इसके अंदर लीकेज कॉज कर देगा, पोर्स क्रिएट कर देगा। और पोर्स क्रिएट होने से बच्चों ये लीकी हो जाएगा, it will start absorbing the water.
स्वेल होगा और स्वेल होने के बाद अल्टीमेटली क्या होगा, all the contents will come out, it causes leakage and ultimately the insect dies. तो देखिए यहाँ पे ये इंसेक्ट मर गया, आपने कोई नुकसान नहीं पहुंचाया नेचर को, आपने तो सिर्फ एक ऑर्गेनिज्म की मदद से दूसरे ऑर्गेनिज्म को किल किया है, राइट। हिंसा तो है लेकिन स्टिल यहाँ पे नेचर को कोई हार्म नहीं पहुँचा है। हम यहाँ पे फूड चेन को फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि फूड चेन क्या करती है बेटा, फूड चेन में हम क्या पढ़ते हैं कि कोई एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म से कैसे कनेक्टेड है, फूड के ही कंटेक्स्ट में कनेक्टेड है, राइट। एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को जब खाता है तो उसे एनर्जी बनाता है, और इसीलिए तो दोनों के बीच में कोई एसोसिएशन है या कोई रिलेशन है, isn't it? So this is how this entire process works. Let us talk about one another biocontrolling agent which is actually known as, uh, Trichoderma. It's a fungus. Symbiotic association show करती है ये fungus. Remember this name, it's a very important topic. ये एक फंजाई है and it's a symbiotic fungi. Symbiotic का मतलब आप सभी जानते हैं कि जो म्यूचुअल बेनिफिट के साथ काम करते हो, जो एक दूसरे से दोस्ती रखते हो, उन्हें हम बोलते हैं सिम्बायोन्स, इजंट इट? तो यहाँ पे एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है किस किस के बीच में, फंगस के बीच में, और वो जिस होस्ट के ऊपर ग्रो कर रही है, it's a free living, I am so sorry, it's a free living fungus, not symbiotic, it's a free living fungus जो कि आपको प्लांट की रूट्स के आसपास विजिबल होगा। सिम्बायोटिक इज बैक्टीरिया, जैसे राइजोबियम के लिए हम बोलते हैं, but it is not a bio controlling agent, वो नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए है। ट्राइकोडर्मा जो है इट्स अ फंगस जो कि प्लांट के रूट इकोसिस्टम में मिलेगी, मतलब not associated with the roots but near to the roots, right. So यहाँ पे ये फंगस आपको इजीली ग्रो करती हुई मिलेगी। अब क्या करेगी बेटा ये फंगस, क्योंकि ये पूरे इकोसिस्टम में है, रूट इकोसिस्टम में है, रूट के आसपास प्रेजेंट है, तो ये क्या करने वाली है, रूट्स के आसपास जितने भी पैथोजेंस हैं उन पैथोजेंस को कंट्रोल करेगी। तो इस तरह, तरह से ये फंगस ट्राइकोडर्मा जो है, it is acting as a symbiont, I am so sorry, it is acting as a bio control agent. तो बायो कंट्रोल एजेंट क्यों काम कर पा रही है, ये कैसे काम कर पा रही है, just because it is in the vicinity of roots, और वहाँ पे ये क्या कर रही है, पैथोजेंस को रूट के ऊपर अटैक होने से रोक रही है, right. So this is how it is a bio control agent. Another group of virus is basically belongs to Genus nucleopolyhedrovirus. This is the category, this is the genus I mean. इस जिनस को बिलोंग करने वाले बहुत सारे हमारे पास वायरसेस हैं। इन वायरसेस को हम कॉमनली बैक्यूलो वायरस बोलते हैं और ये बैक्यूलो वायरस बेसिकली जो भी, अ, आर्थ्रोपोड्स हैं या किसी भी तरीके के इंसेक्ट्स हैं उनको अटैक करते हैं। These are virus, viruses will definitely attack to insects, plants, animals and all the varieties. तो ये वायरसेस किस पे अटैक करेंगे? हमारे प्लांट्स, सॉरी हमारे इंसेक्ट्स पे अटैक करेंगे और कुछ आर्थ्रोपोड, दूसरे आर्थ्रोपोड। ऑल्दो इंसेक्ट्स जो हैं वो आर्थ्रोपोडा में ही आते हैं, you know that Arthropoda is the largest phylum. तो यहाँ पे इन इंसेक्ट्स के ऊपर ये अटैक करेंगे baculovirus and this is how they act as a bio control agent. So it's a bio control agent, right? Let us talk about one question. Select the correct group of biocontrol agents. So Bacillus thuringiensis is the controlling, controlling agent. TMV itself is an, um, I mean, um, pathogen. Uh, Aphids pathogen है, Trichoderma controlling agent, Baculo controlling, Bacillus thuringiensis controlling agent. So seems B. Oscillatoria, Rhizobium, Trichoderma is the controlling agent, लेकिन Oscillatoria और Rhizobium नहीं है, nitrogen fixation है. Rhizobium, Nostoc, Azospirillum, Nucleopolyhedrovirus. This is the agent, but these two are not. So answer is B, right? So the correct answer for this particular question is B. Biocontrol agents हैं अलग-अलग group of organism. You can see the solution. It's a direct question, right? चलिए now let us talk about Now let us talk about microbes used as biofertilizers. हम microorganisms को pest controlling के लिए use कर चुके हैं, हम कुछ organic products को बनाने के लिए use कर चुके हैं। अब हम इन microbes को use करेंगे as a biofertilizer. As I already discussed, कुछ organisms ऐसे हैं जो symbiotic association में होते हैं और कुछ organisms ऐसे हैं जिनका symbiotic relationship नहीं है, symbiotic association नहीं है। So let us see. Biofertilizers के फॉर्म में हम सबसे ज़्यादा, वैसे तो we have three categories, bacteria, fungus and cyanobacteria. इन तीनों को हम यूज़ कर, करते हैं as a source of biofertiliser. इसमें से भी सबसे ज़्यादा अगर कोई अवेलेबल है तो बैक्टीरिया, फिर बैक्टीरिया से भी इनफैक्ट ज़्यादा मैं बोलूँ तो cyanobacteria and then we have fungus. ये सब मिलकर, अ, एज अ न्यूट्रिएंट प्रोवाइडर काम करते हैं हमारे दूसरे प्लांट्स के लिए। तो जब भी एसोसिएशन की बात करूँगी मैं, तो अगर बैक्टीरियाज के एसोसिएशन की बात करूँ कि बैक्टीरिया किस तरीके से कनेक्टेड है, तो they can show, they may show symbiotic relationship.
They may be even free living, free living भी हो सकते हैं ये, सिम्बायोटिक भी हो सकते हैं, राइट। फ्री लिविंग होंगे बेटा तो कहाँ पे प्रेजेंट होंगे? Mostly in soil, rarely in air. Symbiotic होंगे तो mostly in roots and very less in leaves. जैसे एलनस है, एलनस में जो बैक्टीरिया, अ, नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है वो उसकी लीफ में करता है, लेकिन मेजरली जो हमारे लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं उनके अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन उनकी रूट्स में होता है, right. So nitrogen fixation, nitrogen fixation could be in the roots, और, अ, अगर रूट्स में होगा तो उन प्लांट्स को हम बोलते हैं लेग्यू, लेग्यूमिनस प्लांट्स। रूट्स में अगर नॉड्यूल्स के फॉर्म में होता है तो उन प्लांट्स को हम बोलते हैं लेग्यूमिनस प्लांट्स, और नॉट नेसेसरी कि वो हमेशा नॉड्यूलेटेड फॉर्म में ही प्रेजेंट हो, कई बार वो नॉर्मली भी प्रेजेंट होते हैं, तो कुछ नॉन नॉड्यूलेटेड स्ट्रक्चर्स भी बनते हैं या रादर नॉन नॉड्यूलेटेड रूट्स भी होती हैं जहाँ पे नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है। उन प्लांट्स को हम लेग्यूमिनस की कैटेगरी में नहीं रखेंगे, राइट। तो चलिए, ये वैसे क्लास, अ, इलेवेंथ में जो हम मिनरल न्यूट्रिशन, अ, वाला जो टॉपिक है वहाँ पे ज़्यादा डिस्कस करेंगे, अभी मैंने आपको सिर्फ ब्रीफ में बताया है। सो देखिए, इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स मतलब हमारे फर्टिलाइजर्स और मेन्योर मतलब जो हमारे नेचुरली, अ, प्रोड्यूस प्रोडक्ट्स हैं, उन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। फर्टिलाइजर्स तो केमिकल्स हैं बच्चों, ये केमिकल्स मार्केट में बहुत ईजिली अवेलेबल हैं, आप बाज़ार जाएँ, वहाँ से ख़रीद कर ले आएँ, पैकेट में लेकर घूमें, नोबडी विल नो। लेकिन मेन्योर ऐसा नहीं होता। Manure is very heavy, very bulky and it is very stinky, बहुत ज़्यादा स्मेल आती है। तो अगर आपके पास मेन्योर है तो people, uh, surrounding you would be knowing that you have something suspicious, right. तो बेसिकली मेन्योर्स जो हैं वो बहुत हैवी होते हैं और उन्हें हम, अम, कैरी इतना ईजिली नहीं कर सकते। Although they are very cheap products, बहुत सस्ते हैं, आसानी से बनाए जाते हैं, लेकिन फर्टिलाइज़र्स ऐसे नहीं होते। फर्टिलाइज़र्स को प्रिपेयर करने के लिए you need huge setups, industries लगती हैं and they are quite costly, जबकि manures are not costly. Fertilisers eco friendly नहीं होते, लेकिन हमारे जो मेन्योर्स हैं they are perfect eco friendly products. आपने सुना होगा अर्थवर्म को फार्मर्स का फ्रेंड बोला जाता है, पर कब? जब आपने सॉइल में मेन्योर डाला हो, कंपोस्ट डाला हो, फर्टिलाइज़र नहीं। क्योंकि जब आप फर्टिलाइज़र डालते हैं तो इन ऑर्गेनिजम्स को भी नुकसान होता है, ये मरते भी हैं, because fertilisers are nothing but salts. Salt अगर आपने डाले हैं तो it is, it may, uh, change the osmotic concentration, right. So basically fertilisers बहुत कॉस्टली चीज़ें हैं जो फैक्ट्रीज़ में बनाई जाती हैं, जबकि हमारे मेन्योर जो है फील्ड्स में बनाए जा सकते हैं।
फर्टिलाइजर्स सिर्फ केमिकल्स ऐड करते हैं, किसी भी तरीके से ह्यूमिडिटी मतलब मॉइस्चर नहीं ऐड कर सकते। लेकिन यहाँ पे they add humus to the soil. Humus का मतलब होता है ऑर्गेनिक मैटर। तो जो मैन्योर्स होते हैं they are going to add humus जो पानी को अब्जॉर्ब करता है, राइट। मैन्योर में फाइबर्स होते हैं और फाइबर्स की टेंडेंसी होती है दैट दे अब्जॉर्ब वाटर, और अगर फाइबर्स ने वाटर को अब्जॉर्ब किया है तो उनके आसपास प्लांट की जो जड़ें हैं, जो जड़ें फैल रही हैं, वो जड़ें भी पानी अब्जॉर्ब करेंगी, राइट। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि ये बेस्ट है क्योंकि ये पानी भी अवेलेबल करवाएगा। नरिशमेंट ऑल्दो कम अवेलेबल करवाता है लेकिन पानी अवेलेबल करवाएगा। And even water carries dissolved minerals, right. तो हमारे दोनों पर्पस सॉल्व हो जाते हैं। जबकि यहाँ देखेंगे तो it's a perfect, it's a pure chemical, यहाँ पे मॉइस्चर प्रोवाइड करने का तो क्वेश्चन ही नहीं आता। Okay, as I mention it is rich in plant nutrients. एक फेमस फर्टिलाइजर जो बहुत कॉमनली यूज फील्ड्स में होता है दैट इज एन पी के, क्योंकि ये तीन एलिमेंट्स जो हैं, ये तीनों एलिमेंट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, right. These are very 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 important elements for the plants, nitrogen, potassium and phosphorus. So हमारा प्लांट जो, सॉरी, फर्टिलाइजर्स जो हैं दे प्रोवाइड नरिशमेंट, जबकि मैन्योर्स न्यूट्रिएंट नहीं देता, लेकिन हाँ सॉइल की क्वालिटी काफ़ी इंप्रूव कर देता है। कुछ माइक्रोब्स जिन्हें हम बायो फर्टिलाइजर्स के फॉर्म में यूज़ करते हैं that is rhizobium as I mention, जो कि एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन को लेग्यूमिनस प्लांट्स के रूट नॉड्यूल्स में फिक्स कर देता है। ये मेरा प्लांट रहा और ये उस प्लांट के पास में नॉड्यूलेटेड स्ट्रक्चर्स बन गए। ये नॉड्यूल्स जो हैं these are basically responsible for, rather they are showing you colonial growth of microbes, और यही माइक्रोब्स जो है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करेंगे इसकी रूट में, राइट। अजोस्पाइरिलम एंड अजोटोबैक्टर ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करने में ये भी मदद करते हैं, but they don't form association. Mycorrhiza fungus है, है ना, ये it, it is not a bacteria, it is a fungus which forms association with the roots of some specific trees, जिनके, अ, अंदर ये फॉस्फोरस अपटेक बढ़ा देती है। तो अगर माइकोराइजल एसोसिएशन हमारे प्लांट के पास है तो फॉस्फेट अपटेक प्लांट का इंक्रीज हो जाता है। कुछ फंगल सिम्बायोन्स भी होते हैं, एलनस स्पीशी में बहुत सारे ऐसे, अ, अ, फंगसेस हैं which basically, uh, responsible, which are basically responsible for increasing nutrient content, right. वो फॉस्फोरस, सल्फर ऐसी चीज़ें सबसे ज़्यादा प्रोवाइड करते हैं, इसीलिए हमने लिखा है they absorb phosphorus, they themselves absorb phosphorus and pass it on to the plant. जितना उन्हें चाहिए वो खुद ले लेते हैं, बचा हुआ फास-, फॉस्फोरस जो है वो मेन प्लांट को पास ऑन कर देते हैं।
हम अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स को यूज़ करते हैं in order to control pest, in order to control other organisms. Plus सबसे बड़े फ़ायदे की बात पता है क्या है? अगर किसी प्लांट की रूट में कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म सिम्बायोटिक एसोसिएशन में है, ऑलरेडी रह रहा है, तो उसका रूट का जो इन्वायरमेंट है, उसके रूट के आसपास का जो सराउंडिंग है, वहाँ पे किसी भी तरीके के पैथोजन का अटैक नहीं हो पाता, right? Wait a minute. For example, अगर ये मेरा प्लांट है, इस प्लांट के आसपास कोई एक दूसरा ऑर्गेनिज्म जो है वो कंटिन्यूसली ग्रो कर रहा है, तो ये जो ऑर्गेनिज्म कंटिन्यूसली ग्रो कर रहा है, ये ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे पेस्ट को आसपास के सराउंडिंग में नहीं आने देगा। और क्योंकि दूसरा पेस्ट इसके सराउंडिंग में नहीं आने वाला है, तो obviously this environment will remain pathogen free. अब यहाँ पे कोई इन्फेक्शन नहीं होगा। प्लस क्योंकि यहाँ पे फंगस एसोसिएटेड है, तो ये इसे ड्रॉट रेजिस्टेंट भी बनाएगी, सूखे से बचाएगी। मतलब अगर एकदम से सॉइल में पानी ख़त्म हो जाता है तो भी जो एसोसिएशन में फंगस है, ये फंगस अपना मॉइस्चर प्लांट को प्रोवाइड कर देगी। तो हो गया ना drought resistant, right? Root borne pathogen से इसने प्रोटेक्ट कर लिया। इसके अलावा सेलाइनिटी जो है, मतलब कभी अगर आपने एक्सेसिव फर्टिलाइजर सप्लाई कर दिए होंगे, राइट, तो वो जो सॉल्ट कंटेंट सॉइल के, सॉरी, रूट के आसपास एक्सेसिवली हो रहा है, वो सॉइल, सॉल्ट कंटेंट, अ, हमारी जो फंगस है वो उसे टॉलरेट कर लेगी, प्लांट्स तक वो सेलिनिटी नहीं पहुंचने देगी और इस तरह रूट के सेल्स का एग्जॉस्मोसिस नहीं होगा, right? So this is how these organisms, they protect, protect the overall environment surrounding the roots of a particular plant. The another important role or application is basically these organisms. For example, मैं अगर साइनोबैक्टीरिया की बात करूं तो जो साइनोबैक्टीरियाज हैं, ये साइनोबैक्टीरिया बेसिकली हमारी रूट के, हमारे जो प्लांट्स हैं इनकी रूट्स के आसपास प्रेजेंट हैं। नॉस्टॉक, एनाबीना, साइनोबैक्टीरिया, ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं which will be able to fix atmospheric nitrogen. ये क्या करेंगे, नाइट्रोजन जो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन है उसे फिक्स करेंगे प्लांट की रूट्स के आसपास, और ये प्लांट से शुरू, अ, जो नाइट्रोजन सॉइल में ऑलरेडी प्रेजेंट है, इस नाइट्रोजन को हमारा प्लांट जो है वो डायरेक्टली अब्जॉर्ब करने वाला है, right? So Nostoc, Oscillatoria, Anabaena, all these are the different kinds of cyanobacterias which are present in the vicinity of root. Blue green algae जो है ये ऑर्गेनिक मैटर ऐड करेगा, जैसा हमने पैडी फील्ड्स के भी केस में डिस्कस किया था। फॉर एग्जांपल ये पैडी फील्ड मान लीजिए आप, तो ब्लू ग्रीन एल्गी आपको नीचे बॉटम में सबसे ज़्यादा मिलने वाला है इस सराउंडिंग में, राइट। ये ब्लू ग्रीन एल्गी जो है ये जिस समय डेड होगा ये डीके की प्रोसेस पे चला जाएगा, राइट right? इसका डिकम्पोजिशन होना है। जैसे जैसे डिकम्पोजिशन होना है वैसे वैसे ऑर्गेनिक मैटर में चेंजेस आना है। भाई देखिए, अगर कोई साइनोबैक्टीरिया प्लांट की रूट के आसपास प्रेजेंट है या सॉइल में प्रेजेंट है, तो जब अपना लाइफ स्पैन वो कवर अप कर चुका होगा तो लाइफ स्पैन कवर करने के बाद उसकी डेथ होगी, और डेथ होने के बाद जो उसका ऑर्गेनिक मैटर है वो ऑर्गेनिक मैटर कैसा होगा, ऑर्गेनिक मैटर दोबारा से एक्सेसिवली प्रिपेयर होगा। ये ऑर्गेनिक मैटर को जो दूसरे डिकम्पोजर्स हैं वो रिड्यूस करने वाले हैं, इजंट इट? जैसे जैसे वो इसे रिड्यूस करेंगे वो सॉइल के सराउंडिंग या सॉइल के अंदर ह्यूमस का कंटेंट बढ़ा देंगे। और ह्यूमस हम पहले ही बात कर चुके हैं कि ह्यूमस किसी भी इन्वायरमेंट में न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन या वाटर अब्जॉर्प्शन का रोल सबसे ज़्यादा प्ले करता है। सो बेसिकली यहाँ पे blue green algae organic matter add करेगी, मतलब सॉइल की फर्टिलिटी को इम्प्रूव करेगी, right? So this is how all these organisms are useful in biological processes, plus commercially they are important, plus medically they are important, right?